वेलकम तो गैजस्ट लीटर गाइस तो कैसे हैं आप लोग आई हो आप सारे काफी अच्छे होंगे तो आज इस वीडियो पर हम डीटेल्स में और रिवीव करने वाले हैं नौइस का नौइस फीट क्रियू का जो डिजाइन बाइंडिया है तो चलिए अप थोड़ा बहुत के बारे में जान लेते हैं 1.38 इंच को डिस्प्ले देखने को में लेगा ब्लूटूथ कॉलिंगा 500 नीट्स का आपको ब्राइटनेस देखने को में लेगा और उसके साइट पर आपको कुछ स्पेसिफिकेशन दिया गया है जो यह सबटेस्ट का बैट्री लाइब स्पोर् बाकी पीजिएंगें अब इन इंटिया इन डिजाइग है और बाक्त करते हैं यह और ऌर आपको यूझं देखने को मिलेगा एक सब्सक्राइब का एब प्राइप यूनिक पूल सकते हैं body पर aluminum का use कियाetter or sólo strap चुछे का का फिसॉफ्ट है यहां पर अपको चार्जिंग बार्मी नियुस का ब्रैंडिंग देखने को मिलता है और हाँ यह जो और इस वच पर आपको 500 निट्स का ब्राइटनेस भी देखने को मिलेगा और डिस्पले टू बॉडी जो रेशियो कुछ इस तरीके का है अगर मैं बात करूँ वाच का यू आई के बारे में यू आई काफी स्मूथ है मतलब यहां पर कोई भी आप मुझे लैक फिल नहीं हुआ है अगर में उपर से नीचे करूँगा तो यहां पर आपको मैसेज का नडिफिकेशन देखनी को मलता है अगर नीचे से उपर स्वाइप करूँगा तो यहां पर आपको साइलेट मोड़ देखने को मिलता है यहांपर Find My Phone D&D सब्सक्राइब कर सकते हैं अपना जो काँ मेननु चैंज कर सकते हैं या 24-7 करसकते हैं oppression कर सकते हैं यहां पर यहां पर और यहां भी होपन हो जाता है जहां पर आपको को noise का health tracking देखने को मिलता है जैसे कि heart rate हो गया sleep stress breathe को अभी इस तरीके से monitor कर सकते हैं noise बस पर क्लिक करके अब इस तरीके से contact dial और dial pad को देख सकते हैं access कर सकते हैं यहां पर clock का features देखने को मिलता है clock timer stop watch world clock यहां पर देखने को मिलता है यहां पर आपको sports mode स्बूस्ता मुलता है जो यहां पर अपको 10 sports mode करनेट करके सकते På Já justement today को इस तरीके से यहां से कंटोल कर सकते हैं अपको चार desafault देखने को मिलता है और यहां पर एक जो है आप डाउनलोड कर सकते हैं बाकि यहां पर फ्लैसलाइट देखने को मिलता है और यहां पर आपको स्टॉक्स देखने को मिलता है अगर आप स्टॉक मार्केट इन्फॉर्मेशन मतलब देखते हैं या स्टॉक मार्केट में इन्वे क्योंट कर सकते हैं अगर मैं लेफ्ट में स्वाइब करूंगा तो यहां पर आपको एक्टिवीटी एलाम हार्ट रेट बगरा एक शॉटकट मेनू देखने को मिलता है अगर मैं इसको इस तर्लाइट में तो हाट रेट बलड ऑक्सिजन स्ट्रेस देखने को मिलता है सब्सक्राइब बात करते हैं इसके एप के बारे में तो इस वाच को लिए आपको डाउनलोड करना पड़ेगा नौइस फीट को जो आप प्ले स्टोर में आप स्टोर में देख सकते हैं यहां पर आप हार्ट रेट सेंसर स्लीप ट्रैकिंग ब्लड ऑक्सिजन यह स्ट्रेस को यहां पर मॉनिटर कर सकते हैं बाकि यहां पर आपको थोड़ा बहुत देखने को मलता है उसके नीचे आपको एक चैंपियंज का ओप्षण को मलता है जो आप खरीच सकते हैं इसके वेबसाइट से अब इस वाच का जो नोटिफिकेशन बगर आए वो सारा आप चेंज कर स मॉनिटर और हेल्फ मॉनिटर पर आपको एक अच्छा देखने को मलता है जो देंकिंग वोर्टर हैंड वाज बगर यहां से ट्रैक कर सकते हैं यहां पर आपको गूगल फीट का भी ऑप्षन देखने को मलता है जो आपका जो ट्रैकिंग है वाच का काफी एक्विट बना देता है बाकि माइक कॉइक रिपलाई वेदर सेटिंग स्टॉक्स वगएर आप यहां से मतलब मॉनिटर कर सकते हैं बाकि फोट्व सकते हैं अगर बात कर दीशे की तो इस वाज पर आपको काफी सारे ड़लंग वाच अब देखने को मिलता है और यहां पर आपको कस्टोमाइज पाट है इसने को मिलता है जिससे से आप अपने यहां पर लगा सकते हैं और यह देखिए काफी अच्छा-च्छा अगर मैं बात करूँ बैटरी बैकप की गाई तो इस वाच पर आपको इस वाच पर आपको आई-पी 60 एइट का बारी वगभभ गयरा लग गया तो ठीक है लेकिन सुमिंग के लिए रिकमेंटेट नहीं है अगर ट्रैकिंग बगएरा की बात करूं तो इस वाच पर आपको हार्ट रेट एस प्योटू स्लिप ब्रीथ और स्ट्रेस मोनिटर का फीचर देखने को मलता है तो चलिए एक करके टेस्ट करके देख लेते हैं तो जैसे कि आप अगर कोई भी तो वाच के डेटा पर रिलाइब मत कीजिए ओक्सीमीटर को यूज कीजिए मेरा जो स्ट्रेस लेवल है और यहां पर दिखाई रहा है नॉर्मल है तो चलिए अब टेस्ट करके देख लेते हैं कितना ज्यादा है देख सकते हैं दिखाई दिखाई दिया है वाच प्रोपर पहना हुआ नहीं है तो चलिए अब इस प्रोपर करके देख लेते हैं यहां पर भी लिखा दिया है मेजर्मिंट फेल्ड तो गाइस इसका जो ट्रैकिंग एक्यूरेसी है वह काफी सथ तक सही है अगर बात करूं की तो गाइस इस वाच पर आपको कॉन्ट पर चार्च करें जैसे कि आप देख रहा है इसका जो स्पीकर क्वालिटी हो काफी ज्यादा अच्छा है और कॉलिस्टी में जाके आप देख सकते हैं किसको कॉल लगाया है अब वहां से डिरेक्ट फिर से कॉल लगा सकते हैं तो चले गईस आप बात करते हैं इस वाच को पर्चिस करना चाहिए या नहीं पहली बात तो गाईस इस वाच का जो प्राइज है वो है 1599 रूपिस और यह वाच आपको मिल रहा है फ्लिप कार्ट पर और इसका जो डिस्प्ले है गाईसे काफी अच्छा है और कलर जो है काफी शार्प है स्ट्रैप्स का क्वालिटी ग जो बिल्ड क्वालिटी है और डिजाइन है वो भी काफी जादा अट्रैक्टिव है 15 रूप है के बजर से में आप आराम से इस वाच को पर्चेस कर सकते हैं और इसका जो बैटरी बैक आप है वो भी काफी इंप्रेसिव है तो लिंक वगएरा सारा मैं डिस्क्रिप्शन ब जाइस मेलता हूँ एक नए वीडियो के साथ तब तक खुश रहिए खुशिया बाठते रहिए मुस्ट इंपोर्टनली खुद का ख्याल रखिए